मुझे रतलब बहुत प्यारा लगा और मैंने एक चीज़ सोच के लिए कर आई अगे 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 अभी बज़ रहे हैं रात के बारा और यहां देखो हम गये मार्केट अरावर में कितनी रौनक यहां पर होई है जाव मजजद पर तो मतलब रात को मतलब पुरी रात मार्केट को लिए रहती अच्छा लगता है इतनी रौनक लगती है आप लोगों को भी दिखाते हूं वैसे हमने जादा कुछ शूट नहीं किया था क्योंकि बहुत जादा भीड़ थी तो यह तो अभी शुरुआ थी शुरूई थी मार्केट तो इसमें इतना जादा नहीं लग था लेकिन अंदर जाके बहुत जादा भीड़ और की थी तो हमने जादा कुछ शूट नहीं किया था असलालेकूम तो कैसे आप सब उमीद करता है आप सब अच्छे होंगे कैसे होंगे अल्लग शुकर से हम भी बहुत अच्छे हैं तो अभी टाइम हो रहा है दूपैर का टाइम हो रहा है लेकिन अभी कुछ जादा लोगों में गया है तो खेर अभी सब काम होगा है अभी तो पूरा किचन मेरा फैल पर है अ तो बर्तनों की तुम इतना इन भरकत होती है एक ताव ऐसे य ही डेली में भ़हत भरकत होती है अर रम्दान में माशाळला बहुत ही जादा होती है तो बस यही सब चल रहा है तो मिदो दोप अफ्तार का टाइम होने लगता है पकोड़ी बनाने में उसमें इतना अधलब टाइम हो जाता है कि फिर नमाज के बाद मगरिब के नमाज के दरोजा खुल लेगा इतकान हो जाती है फिर मन नी करता कि कुछ भी कर लो तो सुचिए आज तोड़ा जल्दी ही लग जाती हूं कि कि जल्दी सारे काम निप्टा दूँगे तो आज वैसे भी खाने में वैसे कुछ नी मना रही हूं साथ महां रहती है रात में इतना अच्छा लग रहा था महां पर सारी दुखाने को लिवी सब चीज बहुत अच्छा लग रहा था तो मैं वहां से कुछ समान लेकर राई तो मैंने दिखाया नहीं था तो चलो दिखाती हूं मैं आप लोगो क्या में लेकर आई हूं कुछ इसमें से मैं चेंज भी करके आऊंगे एक मैं परस लेकर आई थी तो मैंने आकर गर पे देखा तो उसका जो क्या था बैल्ट की जो होता है वो टूटा वहां मैंने चेक न बागी देखोंगी बाद में अगर गई तो फिर लिए क्या जाओंगी कुछ अगर जुलत होगी तो बस एक अम्मी का सूट लेकर आई हूँ यह वाला तो बहुत सिंपल सोबर सा है लेकिन बहुत प्यारा है इसका इसका इसा सॉफ्ट है बहुत इच्छा नमाज के लिए और यह इसकी शलवार है और यह इसकी कमीज पे भी जादा बतलब कुछ और कि नहीं है सुल्का-फिलका उसा ऐसे ही है विए इस बिस बदर्ट तो चांज हो नहीं है यह दुर्ट जादा वो नहीं है वह सिंपल सवर भी इस नेहीं लग प्यार लगा था बहुत इस बदम रहे कि अबर अबस यह अग्ड़त हो निक एपी अपनी लिए प्लस ये पॉकेट भी है साइड वाली और साथ में ये बेल्ट भी दी हुए तो ये तो मुझे इतला क्यूट सा प्यारा सा लगा तो इसलिए मैं ये भी लियाई और हाँ एक में लेकर आई ती ये वाला तो चले इसको पहले खोलती हो बाद भी दिखाती हुए मुझे तो बहुत प्यारा लगा और मैं एक चीज सोच के लिए कर आई थी पनी में पैक ऐसे ही था तो मैं इसको ना ये ना मैं हैंडल समझ लेकिए ऐसे पकड़ने वाले हैंडल है तो शायद गिरावा है लेकिन ये तो इसका डिजाइन निकला तो वस थोड़ा सा मुझे इस अच्छा लग रहा है ना आप मुझे बताना के में इस पर कैसा लग रहा है मुझे तो मतला बहुत ही इतना प्लासी सा चुटा सा च्छा सा क्यूट सा लग रहा था पर चेंज करके देखती है अच्छा यही मिल जाएगा तो इसका दूसरा पीस लेकर आ जाओंगी तो कर देखती है अच्छाओ में तो पानी नी पीते है तो इसलिए तो फिर असलम अलेकूं तो होगया है बसर पाई मेरा बन आपके नी मतलब सामन तुम्ने बन ले तो दुकेर में तो ये शालेल बना रहा है यापर कीमचनी की दाल करें खाया कामरा इसना है जह जादा को ये दो ना रही हुँ चोले कुल्चे तो चोले कुल्चों के लिए या पर मत्र जो होती है मत्र वाले जो मत्र कुल्चे ने वाँ दिया थे हांपर मटर मेंने विपोपर रग दिया थे इता मुट ऐना थे चमचे से वोगे फूट गया इंक रिख लगांगे तो इनके बस बनाओं जल्दी दबादा पटचाथ कुल्चे मेंने बजार से मंगाऊंगे वह सेख हुगे क्योंकि इतना टाइम नहीं है जो घर में पुल्च बनाओ लुगा तो इसलिए बजार से बनाओंगा नहीं जादाने नहीं जाने थादानी थोड़े से बनाओंगे अफ़तार में काफी सारी माशलेस चीज़ चाथी हैं तो थोड़े सी पुछ अलग से हो जाएगा आज को सब एक में सकला में घोइकर जार। बबने हिए च्रीदल तो नहीं सब्सक्राइब करका करने थोड़ा सा पत्ला क्योंस ऐखते। तरहँ हुक्तुर करता है नाना तो आप state we start लाल मिर्ची, शक्राइब तेस्त काचा में चैटनी, मिर्च यूद युद जांग मुर बाद चय आफ, आधा चैमचा हैं सिला तो मैंने पहले निकालके रखा हुआ था इमली का पानी वह भी डाल दिया था और फिर उसके आध़ बार ना नियम्बू तो इन सब को अच्छे से कर लिया था फिर मैंने मिक्स और सही में मतलब बहुत ही मज़े के यह बने थे चोले कुल्चे क्योंकि चोले मैंने गरवे मना लिए थे और फिर कुल्चे में बहर लिए तो âu कशूरी मेती का भी न अच्छा सा टेस्ट आता हो अच्छी लगती है मुझे तो बहुत पसंद मेती जैसे कि आप लूग जानते हैं पहले जो वीडियो देखते हैं पहले से उन्हें सब को पता हो गए वजी लिए तो उसके बाद करेंगे अपने कुल्चे तयार तो यहां मैं और मेर का जो चो तो कुलचे मैंने मतलब मंगाई तो बस उनको शेखना होता है मैंने जल्दी से तोड़ा सा मकं लगा, लगा के इनको सेख लेते अच्छे से, तो यहां कुल्चे एक दम तयार हो गए थे बड़ी आखे, तो जादा मनूद सेखना नहीं होता, भोती हलका से लगा के इसको होती हलका सा सेखना तो थोड़ा से यहांच पर जल जाते हैं, हमेर तो आप लोग भी जरूर ट्राइब करना क्योंकि इतना टाइम नहीं तो जो वीडियो अच्छी लगती होंगी तो जो वीडियो अच्छी लगती तो प्लीज वीडियो का लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें